नमस्कार दोस्तों, आइए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं रूफ को। इस जो हमें पढ़ना है king post और queen post पढ़ना है सेकेंड ईयर ENGINEERING Drawing में। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि जो पोस्ट होते हैं, जो truss हैं, उनमें कौन-कौन से घटक प्रयोग होते हैं, कौन-कौन से तकनीकी पद का हम प्रयोग करते हैं। पहले तकनीकी टर्म को समझ लेते हैं, फिर इसके बाद हम इसके अगली वीडियो में इसके drawing को समझेंगे कि कैसे drawing बनाया जाता है। तो आइए हम समझते हैं तकनीकी पदों को। तो सबसे पहले जो ये truss लगाए जाते हैं, यह अधिक स्पैन के लिए लगाए जाते हैं, जहाँ पर कि फ्लैट छत बनाना क्या होता है, कॉस्टली होता है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको आराम से बना लेते हैं। तो ये जो बना हुआ है आपके सामने फिगर, यह king post का बना हुआ है। तो इसके हम लोग जो मेंबर प्रयोग हुए हैं उनको हम समझ लेते हैं कौन-कौन से पहले इसमें मेंबर प्रयोग होते हैं, फिर अगले वीडियो में हम लोग इसका drawing बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले स्पैन को समझेंगे कि स्पैन होता क्या है। स्पैन जो होता है, क्योंकि जो truss है वह कैच जो लगा हुआ है वह कहाँ पर रखा होता है, वह दीवार पर रखा होता है। तो जो दीवार है, दीवार के जो इनर भाग है या आंतरिक भाग है, तो यहाँ से आंतरिक भागों की जो यहाँ पर जो गैप यह दिखाई दे रहा है, इसी को क्या बोलते हैं, स्पैन बोलते हैं। अगर हम इफेक्टिव स्पैन की बात करें कि इफेक्टिव स्पैन क्या होता है, तो दीवार के मिड पॉइंट से, मध्य बिंदु से, दीवार का ये इधर का मध्य बिंदु यह है, मध्य बिंदु से मध्य बिंदु के बीच की जो दूरी होती है वह क्या कहलाती है, इफेक्टिव स्पैन कहलाती है। फिर अब हम देखते हैं, अब ये इफेक्टिव स्पैन हो गया, तो इसके ऊपर हम देख रहे हैं यह जो रखा हुआ है, एक धरन रखा हुआ है, तो यह क्या है, टाई बीम। इसको क्या बोलते हैं, टाई बीम बोलते हैं। तो अब ये क्या हो गया, टाई बीम हमारा हो गया, जो ये इस पर दीवार पर रखा गया है। यहाँ पर जो कंक्रीट ब्लॉक बनाया गया है। फिर अब इसके ऊपर चलें, इसके ऊपर चलें तो यहाँ पर, यहाँ पर अगर यह देखें अवयव जो घटक लगा हुआ है, मेंबर लगा हुआ है, तो इसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल रेफ्टर। क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल रेफ्टर बोलते हैं। प्रिंसिपल रेफ्टर किसको हम बोलेंगे, जो प्रिंसिपल रेफ्टर होता है उसका एक सिरा कहाँ पर लगा है, देख रहे हैं टाई बीम पर लगा हुआ है, और दूसरा सिरा कहाँ पर लगा हुआ है, पोस्ट पर लगा हुआ है। अगर king post है तो king post, अगर वह queen post है तो king post में। तो इस प्रकार से अगर हम पूछ, कोई पूछे कि प्रिंसिपल रेफ्टर क्या होता है, तो हम बोलेंगे कि उसका एक सिरा कहाँ पर है, टाई बीम पर, और दूसरा सिरा कहाँ पर, पोस्ट पर लगा होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल रेफ्टर बोलते हैं। अगर कॉमन रेफ्टर की बात करें तो जो कॉमन रेफ्टर होता है वह भी क्या है, वह भी प्रिंसिपल रेफ्टर के क्या लगाया गया है, समांतर ही लगाया गया है।
ठीक। तो अब इसके बाद क्या है, यह जो लगा हुआ है, यह देख रहे हैं जो प्रिंसिपल रेफ्टर और कॉमन रेफ्टर के बीच में यह एक घटक लगा हुआ है, इसको बोलते हैं परलिन। क्या बोलते हैं? परलिन बोलते हैं। तो परलिन क्या करता है, तो परलिन क्या होता है, परलिन जैसे यहाँ से, क्योंकि जो जहाँ पर ये छत बनेगा तो कई कैंचियाँ बनेंगी, कई पोस्ट बनेंगे, तो इस प्रकार से यहाँ से इस कैंची से इस कैंची को मिलाने वाला जो ये घटक होता है इस प्रकार से लगा होता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं परलिन बोलते हैं। परलिन हमेशा कैसे लगा होता है, जो रेफ्टर होता है कॉमन रेफ्टर उसके या प्रिंसिपल रेफ्टर उसके लंबवत लगा लगा होता है। कैसे लगाता है, लंबवत लगा होता है। और इसको रोकने के लिए, क्योंकि यह ढालू है, ढालू है तो ये क्या होगा, खिसकेगा। खिसकने से रोकने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें जो ये लगा हुआ है इसको रोकने के लिए एक अवरोध लगाएंगे। अवरोध जो ये लगा हुआ है इसको हम बोलते हैं क्लिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्लिट, ताकि जो परलिन लगा हुआ है वह खिसके ना। तो क्लिट को यहाँ पर लगा देंगे और यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने क्लिट को भी समझ लिया। अब रिज की बात करें, रिज मतलब होता है शीर्ष बिंदु। ये जो शीर्ष बिंदु, इसी को क्या बोलते हैं, रिज पॉइंट बोलते हैं। जहाँ पर सबसे उच्चतम बिंदु जो truss है उसका सबसे उच्चतम बिंदु को हम क्या बोलते हैं, रिज बोलते हैं। अगर रिज पीस की बात करें, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हैं ये रिज पीस हो गया इस truss का और इसका यहाँ पर, तो रिज पीस का रिज पॉइंट को मिलाने वाला जो अवयव होता है, जो घटक मेंबर लगा होता है, वही क्या कहलाता है, रिज पीस कहलाता है। तो ये रिज पीस हो गया। अगर हम स्ट्रट की बात करें, यहाँ पर जो लगा हुआ है ये पोस्ट में, king post में लगा हुआ है यहाँ पर, तो ये क्या कहलाता है, स्ट्रट कहलाता है। ये क्या कर-, करता है, यहाँ पर जब लोड आता है, इस पर क्या होता है, जब लोड आता है तो इसके माध्यम से इस पर होते हुए, यहाँ से होते हुए इस पर आ जाता है, ताकि इसमें बेंडिंग ना हो। बेंडिंग को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, स्ट्रट को लगा देते हैं। तो इस प्रकार से king post में अगर हम बात करें कितने स्ट्रट लगे हुए हैं, तो इसमें दो स्ट्रट लगे हुए हैं। यू, यू क्या होता है, क्योंकि जब बरसात होगी, पानी बरसेगा, तो यहाँ से ये हमारा क्या लगा हुआ है, सीट लगा हुआ है, जी आई सीट लगा हुआ है। अब सीट से होते हुए पानी यहाँ पर गिरेगा, तो यहाँ पर गिरेगा तो ये यू, इसको क्या बोलते हैं, एक नाली टाइप का होता है, यू होता है। तो यू में आएगा, यू से होते हुए यहाँ पर एक पाइप लगा होता है, पाइप के सहारे वह नीचे पानी आ जाता है। यू क्या है, एक प्रकार से हम गटर टाइप का बोल सकते हैं कि ये नाली है। तो यहाँ पर इसके जो महत्वपूर्ण घटक हैं उसको हमने इस वीडियो में समझा। अगली वीडियो में हम लोग जो king post का पहले बनाना सीखेंगे drawing, फिर उसके बाद हम लोग queen post का बनाएंगे। तो इस प्रकार से अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।